Hello friends, foodies and goodies fam में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज मैं एक रेसिपी लेके आई हूँ। इसको बनाने के लिए मैंने एक कप सूजी ले ली है, जिसको मैं उसको रोस्ट कर लूँगी। हमने इसको बहुत ज़्यादा भूनना नहीं है, बस हल्का सा उसका कलर चेंज होना चाहिए। तो ये मैं एक स्वीट डिश बना रही हूँ, जो कि गर्मियों के लिए बहुत ही परफेक्ट है, क्योंकि इसमें khoya वगैरह नहीं है, कोई चीज़ हैवी नहीं है। इसको मैं सूजी से ही बनाऊंगी। और इस सूजी को मैंने थोड़ा भून लिया है दो तीन मिनट। अब इसके अंदर मैंने मिल्क ऐड कर दिया है और मिल्क ऐड करके इसको मैं थोड़ा हिलाकर साइड रख दूंगी हाफ आवर के लिए। और हाफ आवर के बाद तो ये कुछ इस, इस तरह से है। इसको मैं अब पैन में डालकर इसको अच्छे से हिला लूँगी और इसको भूनती जाऊँगी। सूजी जो है वो फूल गई है दूध के अंदर डालने से। इसको हमने बहुत तेज़ आंच नहीं रखनी है, मीडियम आंच के ऊपर ही हम इसको बनाएंगे। तो ये थोड़ा गाढ़ा होना शुरू हो गया है। अब इसको हिलाते रहना है, अगर हम इसको छोड़ देंगे तो ये नीचे लगने का डर है। और अगर ज़रूरत पड़े तो हम इसके अंदर थोड़ा ghee भी डाल सकते हैं। पहले नहीं डालेंगे, जैसे जैसे हमें इसमें ज़रूरत महसूस होगी तो हम इसके बीच में थोड़ा थोड़ा ghee ऐड करेंगे। अब ये पहले से काफ़ी गाढ़ा हो गया है, क्योंकि ज़्यादा हमने ghee इसमें डालना नहीं है, थोड़ा थोड़ा ही डालेंगे जैसे जैसे ज़रूरत पड़ेगी। इसका जो दूध डाला था हमने वो काफ़ी सूख गया है। अब ये ड्राई होना शुरू हो चुका है। थोड़ा ghee और डाल देंगे, एक चम्मच डाल दिया है। अब इसने कढ़ाई को छोड़ दिया है, कढ़ाई से चिपक नहीं रहा, अलग होना शुरू हो गया है। तो ये ऑलमोस्ट हमारा डन हो गया है।
देखिए कितना अच्छा लग रहा है। सॉफ्ट सॉफ्ट हो गया है। तो अब मैं दूसरी एक कढ़ाई ले ली है, जिसमें मैंने कोकोनट का चूरा जो है वो डाला है। इसको भी हमने हल्का सा भून लेना है। उसी में मैंने थोड़े से सीड्स डाल दिए हैं, खरबूजे के सीड्स डाले हैं, ताकि दोनों चीज़ें इकट्ठी भुन जाएंगी। इसको निकाल लिया है और वो जो हमने सूजी को भुना था उसको भी डाल दिया है। उसी के अंदर मैंने देसी खांड डाल दी है, चीनी का इस्तेमाल नहीं करूँगी तो मैंने खांड का इस्तेमाल किया है, जो हेल्दी ऑप्शन है। उसी में नारियल का चूरा और जो बीज डाले थे वो सारे इकट्ठे मिला लेंगे। सूजी बिल्कुल ऐसे लग रही है जैसे मावा है। जब भी हम ये इसकी barfi बनाएंगे तो वो कोई कह भी नहीं सकता कि ये सूजी की है। उसकी शक्ल भी देखने में बिल्कुल सूज, सूजी जो है वो बिल्कुल मावा की तरह लग रही है और खाने में भी वैसी ही फीलिंग है। तो मैंने अपने हाथों से ही इसको मिला रही हूँ ताकि सारी चीज़ें अच्छे से मिल जाएं। खांड और ये जो ड्राई फ्रूट हमने डाला है, तो ये आटा एक बन की तरह बन गया है। तो मैंने पैन के अंदर ghee से ग्रीस कर लिया है और अब उसके अंदर मैं इसको फैला दूंगी। हाथों से ही फैला रही हूँ, आप चाहें तो स्पैचुला यूज़ कर सकते हैं। तो मैंने इसके अंदर इसको अच्छे से फैला दिया है।
इसके ऊपर मैं ड्राई फ्रूट डाल दूँगी, खरबूजे के बीज डाल दूँगी और थोड़ा सा पिस्ता भी डाल दूँगी। फ्रेंड्स, अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मुझे सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट भी करें। तो ये सीड डालकर मैं इसको चम्मच से दबा दूँगी और एक घंटे के बाद मैंने इसके पीसेस काट लिए हैं। तो ये देखने में बिल्कुल ऐसी barfi लग रही है जैसे खोए की बनाई हुई है, लेकिन इसमें ना तो ghee का ज़्यादा इस्तेमाल हुआ है, बहुत ही कम ghee यूज़ किया है, और ना चीनी इस्तेमाल हुई है और ना ही khoya इस्तेमाल हुआ है। इस तरह से ये हमारी barfi बनके तैयार है। आप भी बनाएं और इसको एंजॉय करें। बहुत ही बढ़िया लग रही है। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग।